तो बच्चों आपके एंड पे आई होप पढ़ाई मस्त चल रही है, धमाधम रिवीजन हो रहा है, चैप्टर के चैप्टर आपके कंट्रोल में आ रहे हैं। एंड सर सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, ये पूरा सिलेबस आपके कंट्रोल में आना, और ये कंट्रोल में अगर आ गया, I am sure indirect tax will be one of the most scoring and most interesting subject at your end. जो मैं चाहता हूं, जो मेरा सपना है कि सर पूरे हिंदुस्तान के अंदर ये सब्जेक्ट ऐसा होना चाहिए जिसमें सर आपको इतना कॉन्फिडेंस हो कि सर और भी कोई पेपर सर टफ भले हो या ना हो, सर इनडायरेक्ट टैक्स तो मेरे पास है, मैं 100% इसमें स्कोर करूंगा। इतना कॉन्फिडेंस अगर आपको आ गया तो 100% सक्सेस आपकी होगी। और इस सक्सेस के लिए मैं आपके साथ खड़ा हूं बच्चों। माहौल बनाएंगे शानदार वाला, पढ़ाई करेंगे मस्त वाली। आइए sir chapter number 31, Baggage, Postal Articles & Stores. Sir सबसे पहली बात Baggage के लिए सेक्शन से सेक्शन नंबर 77 से लेकर 81 तक। सेक्शन, अ, सर Baggage की डेफिनेशन बोलती है क्या, Baggage includes unaccompanied baggage but it does not include motor vehicles. अगर आप मोटर व्हीकल साथ में लेके आ रहे हो तो उसको नॉर्मल इंपोर्टेड गुड्स ही मानेंगे। हाँ, अनअकम्पनीड Baggage आप पहले आ गए, बैग बाद में आया, बैग पहले आ गया, आप बाद में आए, चलेगा। आगे रूल दे रखा, हम बात करेंगे इसके बारे में। कॉन्सेप्ट क्या होता है Baggage मतलब personal belonging of a passenger provided those are not in, not in commercial quantity. Clear. अब आप आउट ऑफ इंडिया गए या आउट ऑफ इंडिया से कोई पर्सन इंडिया में आ रहा है, तो ऐसे केस में उसके पास जो Baggage है सर, उसमें सर जो बोनाफाइड आर्टिकल्स है, बोनाफाइड Baggage है, जो यूज्ड आर्टिकल्स है सर, उन पे कोई कस्टम नहीं लगेगा। पर अगर उसने बाहर से कोई शॉपिंग करी और नया गुड्स इंडिया में लेके आ रहा है तो सर यस उस पे Baggage के प्रोविजंस लगेंगे, उस पे कस्टम लगना चाहिए। पर अगर वो गुड्स अपने पर्सनल यूज के लिए ला रहा है या अपने फैमिली मेंबर्स के लिए कोई गिफ्ट लेके आ रहा है या बाहर से कोई सोवेनियर ला रहा है, तो उसके लिए एक लिमिट तक एग्जिम्पशन दिया हुआ है। वो एग्जिम्पशन कितना हम देख रहे हैं, पर हाँ ध्यान देना बच्चा, पर्सनल यूज के लिए जो गुड्स लाया उसी के लिए एग्जिम्पशन दे रखा है, जो भी एग्जिम्पशन लिमिट पढ़ने वाले हैं। अगर उसने कोई प्रोफेशनल इक्विपमेंट बाहर से लिया है, प्रोफेशनल इक्विपमेंट, तो उस पर कस्टम लगता है, इररेस्पेक्टिव ऑफ वैल्यू उस पर कोई एग्जिम्पशन नहीं मिलता। सर देखिए, द प्रॉपर ऑफिसर में subject to rules pass free of duty. क्या the goods which are already in use by the passenger for not less than prescribed time, the goods which are not in use मतलब नए गुड्स लेके आए, अप टू लिमिट एग्जिम्पशन दिया हुआ है, which may be prescribed in Baggage rules जो हम पढ़ने वाले हैं। But goods should not be, uh, goods should be for the use of passenger और फॉर हिज फैमिली और is a bonafide gift और souvenir that is not for commercial और बिजनेस पर्पस। अगर कमर्शियल बिजनेस पर्पस के लिए तो कोई एग्जिम्पशन नहीं है, कंपलसरी कस्टम पे करना पड़ेगा। Clear sir. Section 77 declaration by the owner of the baggage. जब Baggage, uh, जो पैसेंजर आएगा वो Baggage का डिक्लेरेशन देगा कि गुड्स क्या-क्या वो लेके आया है बाहर। वैसे प्रैक्टिकली सर हर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पोर्ट पे दो गेट लगे होते हैं, दो गेट होते हैं, दो चैनल होते हैं, ग्रीन चैनल और रेड चैनल। ग्रीन चैनल से निकल रहा है मतलब you are making a self declaration कि आपके पास कोई भी गुड्स ऐसा नहीं है।
जिन पे कस्टम लगता है, और रेड चैनल पे कस्टम ऑफिसर होते हैं, they can verify the goods. और सर वो वेरीफाई करने के बाद देखेंगे कस्टम लगना है कि नहीं लगना है, अगर नहीं लगना है छोड़ देंगे, लगना है तो कस्टम लगेगा और फिर जाइए बेटा आप, ठीक है। सर सेक्शन नंबर 78 relevant date for rate of duty and tariff value देना, अगर कस्टम लगना तो रेट ऑफ ड्यूटी किस दिन का, टैरिफ वैल्यू किस दिन का, जिस दिन आपने बैग प्रेजेंट किया है फॉर सर क्लियरेंस, तो उस दिन का rate of duty and tariff value is relevant. वैसे कस्टम में Baggage पर रेट ऑफ ड्यूटी फिक्स है 35% प्लस सोशल वेलफेयर सरचार्ज, ठीक है। आइए सरकार, सर सेक्शन नंबर 80 बोलता है कि बड़ा सुंदर सेक्शन है, हेमल के शाह का जजमेंट था, मैंने आपको लेक्चर में बताया था कि अगर आपने कोई गुड्स इंडिया में सर आपके Baggage में कोई गुड्स ऐसे हैं विच आर प्रोहिबिटेड या विच आर ड्यूटेबल, पर सर आपने उसके रेस्पेक्ट में अगर ट्रू डिक्लेरेशन दिया है to the proper officer at the time of coming to India, तो ऐसे केस में सर आपने इंडियन पोर्ट पर जब गुड्स आपने Baggage प्रेजेंट किया उस टाइम ट्रू डिक्लेरेशन दिया था कि गुड्स मेरे पास ये है जो प्रोहिबिटेड है या ड्यूटेबल है, तो ऐसे केस में at the request of the passenger वो ऑफिसर उन गुड्स को वहीं पे रख सकता है, वहीं पे डिटेन कर डिटेन कर लेगा, और जब वो गुड्स वो पैसेंजर इंडिया से बाहर जाएगा या उसका ऑथराइज पर्सन जब बाहर जाएगा तब उसको गुड्स हैंड ओवर कर दिया जाएगा, या फिर as a cargo consign in his name वापस इंडिया से बाहर भेज दिया जाएगा अगर वो किसी और पोर्ट से जा रहा है तो बेटा क्लियर। पर इसको कोई स्मगल गुड्स नहीं बोलेंगे, कोई कस्टम वगैरह पे करने की जरूरत नहीं है ऐसे केस में। पर सर ट्रू डिक्लेरेशन देना चाहिए, हाँ है ना भाई। अब सर हेमल के शाह के केस में क्या हुआ था कि सर वो पैसेंजर बाहर से आया और वो छुपके से बाहर निकल रहा था सर, पर ऐसे केस में कस्टम ऑफिसर ने उसको पकड़ लिया और जब बैग ओपन करके देखा तब उसके पास बहुत सारी महँगी महँगी गुड्स थी, महँगी महँगी वॉचेज और सर प्रीशियस मेटल के गुड्स थे विच आर ड्यूटेबल। तो सर ऐसे केस में वो बोलता है क्या नहीं इन गुड्स को एक काम करो, सेक्शन 80 का बेनिफिट देके इन गुड्स को वापस बाहर भेज दो। ऐसे केस में those goods are called smuggled goods, और ऐसे केस में कोई कस्टम का उसको बेनिफिट नहीं मिलेगा और ऐसे केस में पूरा custom with interest with penalty उसको पे करना पड़ेगा and goods were liable for confiscation. Clear done. सरकार ध्यान Baggage पर रेट ऑफ कस्टम कितना है, 35% plus social welfare surcharge which is 10% of import duty, that is sir 38.5 हो जाएगा टोटल। अच्छा इन पे कोई आईजीएसटी और जीएसटी कंपनसेशन नहीं लगता है। क्लियर डन। सरकार वैल्यूएशन रूल जो हमने पढ़े वही वैल्यूएशन रूल इन Baggage के लिए भी अप्लाई होते हैं। आइए Baggage रूल्स 2016 हम पढ़ लेते हैं। अगर आप नेपाल, भूटान, म्यांमार के अलावा किसी और कंट्री से आ रहे हो तो रूल नंबर 3 बोलता है क्या, कितना एग्जिबिशन मिलेगा। सबसे पहली बात यह है कि सर यूज्ड पर्सनल इफेक्ट और ट्रैवल सोनियर्स ये हर कैटेगरी ऑफ पैसेंजर के लिए अलाउड है एक्सेप्ट फॉर अ इन्फेंट। सर ध्यान रखना, इन्फेंट अगर आ रहा है तो वो बाहर से किसके लिए क्या सोवनियर लेके आएगा, वो तो खुद ही सोवनियर है बेटा बाहर की। क्लियर डन। अच्छा अब ध्यान देना बेटा, अगर फॉरेन ओरिजिन का टूरिस्ट है एक्सेप्ट इन्फेंट, फॉरेन ओरिजिन का टूरिस्ट अगर है तो 15,000 तक का सर कोई भी गुड्स वो लेके आ सकता है without payment of any custom along with the sir used personal effect and travel souvenir. Travel souvenir कितना ही महँगा हो चलेगा बेटा, क्लियर। हाँ पर ऐसा नहीं डायमंड से बनी हुई गुड्स होनी चाहिए बेटा, ट्रैवल सोनियर मतलब बाहर की निशानी बेटा, मोमेंटो टाइप होना चाहिए बेटा, ठीक है। अब सर ध्यान देना ओनली 15,000 का है उसको एग्जिबिशन, बाकी सारे कैटेगरी ऑफ पैसेंजर भले वो इंडियन रेजिडेंट हो, फॉरेनर रिसाइडिंग इन इंडिया हो या कोई भी पैसेंजर हो बेटा, बाहर से अगर आ रहा है तो 50,000 तक का उसको बेनिफिट मिलेगा इन रेस्पेक्ट ऑफ आर्टिकल जो बाहर से लेके आ रहा है along with the use personal effect and travel souvenir. केवल एक ही नाम याद रखना आपको, क्या, टूरिस्ट ऑफ फॉरेन ओरिजिन उसके लिए 15,000 है, बाकी सबके लिए प-, 50,000 रुपए है। हाँ, इन्फेंट अगर होगा तो उसके लिए सर वो तो बच्चा है, छोटा बच्चा है, 2 साल तक की एज का है बेटा, सर वो किसी के लिए क्या गिफ्ट लेके आएगा, वो तो खुद ही गिफ्ट है भगवान का बेटा। तो ऐसे केस में केवल यूज पर्सनल इफेक्ट अलाउड है, बाकी कुछ भी उसको अलाउड नहीं है विदाउट पेमेंट ऑफ ड्यूटी, ठीक है। अच्छा, यही अगर नेपाल भूटान म्यांमार से आ रहे होंगे तो सबके लिए 15,000 है बेटा, क्लियर। नेपाल भूटान म्यांमार से आ रहे हो तो कोई भी कैटेगरी ऑफ पैसेंजर आ रहा हो, भले फॉरेन ओरिजिन का हो, इंडियन ओरिजिन का हो, कहीं का भी हो, limit is 15,000 plus use personal effect and travel souvenirs. पर अगर आप सर इन्फेंट हो तो ऑब्वियसली यूज पर्सनल इफेक्ट बस, ठीक है। एंड अगर, अगर passenger is arriving by land route तो ओनली यूज पर्सनल इफेक्ट अलाउड है और कुछ भी अलाउड नहीं है विदाउट पेमेंट, पेमेंट ऑफ ड्यूटी। बाहर से अगर आ रहे हो तो कस्टम पे करो, फिर लाओ, हमें कोई तकलीफ नहीं है, क्लियर। दो चॉकलेट भी ला रहे हो तो वहां खड़े खड़े खा लेना, नहीं तो कस्टम पे करना पड़ेगा बेटा, ठीक है, डन। नेपाल भूटान म्यांमार से अगर आप आ रहे हो तो ठीक है सर, डन। अब ध्यान देना बेटा, ये लिमिट जो दे रखी है आपको, ये हर पैसेंजर के लिए सेपरेट काउंट करना है, ऐसा नहीं कि 3 दोस्त बाहर से आ रहे हैं, क्लियर, तो तीनों का क्लब करके सर अगर आप मान लो कोई 50,000 के लिए एलिजिबल तो 1.5 लाख रुपए तक का गुड्स अलाउ हो गया, ऐसा नहीं है, 50,000 आपका, 50,000 आपका, 50,000 आपका, सबका सेपरेटली काउंट किया जाएगा, क्लियर। प्लस ध्यान देना, अल-, अपार्ट फ्रॉम दिस 15,000 और 50,000 एग्जेम्पशन, अगर पैसेंजर की एज 18 इयर्स या अबव है तो ऐसे केस में 1 laptop computer is additionally allowed apart from the exemption which allowed in rule number 3 और 4। ये एडिशनल एग्जेम्पशन है, इररेस्पेक्टिव ऑफ वैल्यू एक लैपटॉप कंप्यूटर आपको अलाउड है without duty of customs, clear, done. अब ध्यान देना बेटा, ये 15,000 और, और 50,000 जो भी लिमिट मैंने आपको बताई है, ये उन रेस्पेक्ट, ये नए गुड्स आप बाहर से लेके आ रहे हो उसके रेस्पेक्ट में है। यूज पर्सनल इफेक्ट और ट्रैवल सोनियर को अलग रखना, ये तो अनलिमिटेड अलाउड है। प्लस ध्यान देना बच्चों, ये 15,000 और 50,000 का जो लिमिट मैंने आपको बताया रूल नंबर 3 और 4 में, ये उन्हीं गुड्स के लिए जो अनेक्सर 1 में कवर नहीं है। अगर अनेक्सर 1 में गुड्स कवर्ड है तो उसका अलग कैलकुलेशन होगा और उस पर कंपलसरी कस्टम पे करना पड़ेगा। अनेक्सर 1 में गुड्स कवर नहीं है तो ये लिमिट दे रखा है आपको एग्जेम्पशन के लिए। ध्यान देना, क्वेश्चन अगर न्यूमेरिकल बनता है, इसका न्यूमेरिकल क्वेश्चन बड़े अच्छे से मैंने आपको दे रखे बुक के अंदर। सर इसमें आप ध्यान रखना, जो भी गुड्स आप लेके आ रहे हो आप दो कॉलम बनाना, एक तो एलिजिबल फॉर एग्जेम्पशन, एक और not eligible for exemption. Not eligible for exemption मतलब अनेक्सर 1 वाली गुड्स, क्लियर। एंड सर ध्यान देना बेटा, नॉट एलिजिबल फॉर एग्जेम्पशन जो है वो अनेक्सर 1 वाली गुड्स में जितनी भी वैल्यू उन पर कंपलसरी कस्टम पे कर देना। और सर जो एलिजिबल फॉर एग्जेम्पशन है वो सारे गुड्स का लिस्ट बनाना, उसमें जितना भी वैल्यू आ रहा है लेस 15,000 या 50,000 इस केस में भी, एंड लेस करके रिमेनिंग अमाउंट पे 38.5% कस्टम पे कर देना। अब सर अनेक्सर 1 वाली गुड्स कौन कौन सी है? Fire arms, cartridges of fire arms exceeding 50, cigarettes exceeding 100 sticks, cigars exceeding 25, tobacco exceeding 125 grams, sir alcohol liquor और wines in excess of 2 litres, gold और silver in any form other than ornaments बेटा। सर गोल्ड कॉइन लेके आ गए बेटा, गोल्ड का आप बिस्किट लेके आ गए, flat panel television, L-, LCD, LED, plasma बेटा, ठीक है। अब ध्यान देना बच्चा, जैसे एग्जांपल के लिए अल्कोहल लिकर और wine in excess of 2 litres लिखा है, एग्जाम में गलती क्या होती है बेटा, 5 लीटर दारू लिखा है कोई आदमी बेटा मान लो, तो 3 litre is covered in annexure 1, 2 litre तक अनेक्सर 1 में कवर नहीं है, मतलब 2 लीटर एग्जाम नहीं है, 2 litre is eligible for exemption बेटा, हाँ है ना भाई, डन सरकार। अब आइए सर, यहाँ पे मैंने एक नोट दे रखा है, यहाँ पर fire arms, cartridges of fire arms exceeding 50, cigarette, cigars sir और टोबैको एक्सीडिंग 25, 125 ग्राम्स। ध्यान देना बच्चों, यहाँ पर ये वाले आर्टिकल, ये तीन फर्स्ट तीन अगर आर्टिकल लेके आए तो इनके लिए rate of custom duty is 100% plus 10% social welfare surcharge. ध्यान देना बच्चों, इन गुड्स के लिए। बाकी गुड्स के लिए नॉर्मल जो कस्टम की 38.5% रेट है वो लगेगी। ओके डन सरकार। आइए एडिशनल एग्जेम्पशन फॉर ज्वेलरी। अगर कोई आउट ऑफ इंडिया गया और एक साल हो गया उसको बाहर, और एक साल बाद अगर वो इंडिया से बाहर आ रहा है तो ऐसे केस में लेडीज, लेडीज पैसेंजर के लिए, लेडी पैसेंजर के लिए सर 40 ग्राम्स और 1 लाख रुपी विच एवर इज लोअर, मतलब 40 ग्राम और पच-, 1 लाख रुपए की वैल्यू विच एवर इज लोअर। और सर जेंटलमैन पैसेंजर अगर है तो ज्वेलरी कितना, ये बॉक्स का बॉक्स देखो ना बेटा, ये सपने में और सर जब कार्टून देखते थे बेटा बचपन में तभी अच्छा लगता था बेटा। सर यहाँ पर 20 ग्राम्स और 50,000 विच एवर इज लोअर का लिमिट दे रखा है। ये additional exemption for gentleman and lady दे रखा है। सर अगर आप period of stay was more than 1 year, अगर मोर देन 1 ईयर नहीं था तो ऐसे केस में ये ज्वेलरी अगर आप लेके आए हो तो नॉर्मल लिमिट ऑफ एग्जेम्पशन जो रोल नंबर 3 और 4 में दे रखा है वो लगेगा आपके लिए, ठीक है, डन। सर रोल नंबर 6 बोलता है क्या, additional allowance for transfer on transfer of residence. अच्छा एक बात और सर, एक क्वेश्चन मैंने आपको दे रखा है बुक के अंदर, मिस्टर अय्यर एंड मिसेस अय्यर, तो वहां पे मिस्टर अय्यर को 1 साल से ऊपर हो गया था, पर मिसेस अय्यर बाद में गई थी और जब रिटर्न हो रही तब 1 साल नहीं हुआ था। तो जेंटलमैन के लिए तो ज्वेलरी का एग्जेम्पशन मिल जाएगा एडिशनल, पर लेडी के लिए एडिशनल एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। लेडी जो ज्वेलरी लेके आई वो नॉर्मल एग्जेम्पशन लिमिट में काउंट करेंगे रोल नंबर 3 और 4 के अकॉर्डिंग बेटा। आइए roll number 6, additional allowance on transfer of residence. Sir मान लो आप बाहर गए थे आउट ऑफ इंडिया सर्विस के लिए, क्लियर, अब वो घर, अब, अब आपका काम पूरा हो गया है और प्रोफेशनल सर्विस पूरी करने के बाद अब इंडिया में आप आ रहे हो, या कोई पर्सन जो आउट ऑफ इंडिया रहता है वो अपना घर यहाँ पे शिफ्ट कर रहा है, परिवार अपना यहाँ शिफ्ट कर रहा है, तो उसको एडिशनल अलाउंस कितना अलाउड है? अगर period of stay was more than 3 month up to 6 month था, 3 महीने से लेकर 6 महीने तक का था, तो सर ध्यान रखना used personal and household articles, clear, कितना अलाउड है? एडिशनली 60,000 तक का अलाउड है, क्लियर, पर other than the goods which are mentioned in annexure 1 और annexure 2 but including the articles which are mentioned in annexure 3। अब अनेक्सर 2 और 3 में क्या लिखा है वो याद करने की जरूरत आपको नहीं है, एग्जामिनेशन पर्पस में नॉर्मली तो नहीं आती बेटा, मैंने लिस्ट जरूर दे रखी पर आपको याद नहीं करना बेटा। ओके, कंडीशन क्या है बेटा, इंडियन पैसेंजर होना चाहिए बेटा, ठीक है। पर सर अगर मोर देन 6 मंथ पर अप टू 1 ईयर अगर है तो यही लिमिट कितना हो गया है, 1 लाख का हो गया है। और अगर लास्ट 2 साल में एटलीस्ट 1 ईयर अगर आप बाहर रहे हो तो ऐसे केस में यही लिमिट 2 लाख की हो जाएगी। बस कंडीशन क्या है सर, आप इंडियन पैसेंजर होना चाहिए और पिछले 3 सालों में आपने ये बेनिफिट नहीं लिया होना चाहिए। प्लस अगर आप मिनिमम स्टे ऑफ 2 इयर्स आपका बाहर रहा है तो यही लिमिट 5 लाख तक की हो गई है। पर उसमें कंडीशन क्या है, एक तो minimum period of stay should be 2 years, plus ध्यान देना बेटा सर वो during the last period of 2 years वो शॉर्ट विजिट्स पे इंडिया अगर आया है तो शॉर्ट विजिट्स का total period should not exceed 6 month and उसने पिछले 3 सालों में ये बेनिफिट नहीं लिया होना चाहिए। हाँ सर अब ध्यान देना बेटा, यहाँ पे कुछ बेनिफिट दे रखा है, या बोला है क्या है कि minimum period of stay should be 2 years है ना, पर अगर वो थोड़ा जल्दी आ गया तो early return up to period of 2 month can be condoned by ACDC अगर early return was due to terminal leave abroad और vacation of the passenger abroad. या फिर सर ध्यान देना बच्चों, किसी केस में 6 महीने मिनिमम, अ, सर मैक्सिमम 6 महीने वो इंडिया में रह सकता है on short basis during last this 2 years. पर अगर किसी केस में वो यहाँ पे मोर देन 6 मंथ रहा तो ऐसे केस में कमिश्नर या प्रिंसिपल कमिश्नर के पास पावर है कि वो चाहे तो स्पेशल सर्कमस्टेंसेस में मोर देन 6 मंथ भी वो यहाँ रहा तो भी अलाउ कर देगा ये benefit of exemption of rupees 5 lakh बेटा। क्लियर डन। ये ट्रांसफर ऑफ रेजिडेंस के बारे में बताया मैंने, रूल नंबर 6। आइए करेंसी, करेंसी अगर आप बाहर से लेके आ रहे हो तो इसके लिए रेस्पेक्ट में रेफर करें फेमा के रेगुलेशन, यहाँ पे अलग से कोई प्रोविजन नहीं दिए। रूल नंबर 8 बोलता है क्या, प्रोविजन रिगार्डिंग अनअकम्पनीड Baggage. मैंने बताया था definition, Baggage includes unaccompanied Baggage. Bag पे ला गया, आप बाद में आए, कितना बाद में आए भाई, क्लियर। तो उसके लिए लिमिट दे रखी है क्या कि अनअकम्पनीड Baggage को भी Baggage के स्कोप में मान लेंगे और Baggage का बेनिफिट इनको मिल जाएगा। अगर पैसेंजर पहले आ गया तो उसके सर एक महीने के अंदर अंदर पैस-, वो Baggage जो था वहां से डिस्पैच हो जाना चाहिए, प्लस फर्दर पीरियड विच में भी अलाउड बाय एसीडीसी। मतलब पैसेंजर आ गया, उसके अराइवल के एक महीने में वहां से डिस्पैच हो जाना चाहिए। सेकंड थिंग, बैग पहले आ गया, पैसेंजर बाद में आ रहा है तो passenger should arrive within 2 months, 2 महीने के अंदर वो आ जाना चाहिए, which is further extendable by the commissioner but not exceeding 1 year. हाँ है ना भाई, sir commission ACDC can allow the further extension बेटा, पर हाँ वो एक्सटेंशन कब अलाउ करेगा, अगर कोई एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंसेस हो गए तो बेटा बाहर, जैसे बैग पहले भेज दिया, अब आप आ रहे हो, बाहर कोई एक्सीडेंट हो गया, बाहर कोई कैलेमिटी हो गई, या किसी ऐसे वॉर वगैरह सिचुएशन हो गई, किसी नेचुरल रीजन से, किसी एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंसेस की वजह से आप नहीं आ पा रहे, तो वो फर्दर पीरियड अलाउ कर देगा बट नॉट एक्सीडिंग 1 ईयर। हाँ है ना, he should arrive within a period of 1 year बेटा, ठीक है, डन। तो ये अनअकम्पनीड Baggage भी Baggage के स्कोप में आ जाएंगे, और अनअकम्पनीड Baggage अगर Baggage के स्कोप में आ गया तो नॉर्मल Baggage की तरह ट्रीट किया जाएगा। नॉर्मल Baggage के लिए जो एग्जेम्पशन मिलता है, जैसे बोनाफाइड Baggage में कोई कस्टम नहीं है, और बोनाफाइड, और अगर नया Baggage है तो एक लिमिट तक एग्जेम्पशन देगा वो मिल जाएगा। अदरवाइज अगर इस लिमिट में गुड्स नहीं आया है या ये अनअकम्पनीड Baggage के स्कोप में नहीं आ रहा तो ऐसे केस में इसको नॉर्मल इंपोर्टेड गुड्स मानेंगे, और नॉर्मल इंपोर्टेड गुड्स अगर मानेंगे तो नॉर्मल कस्टम लगेगा, भले यूज्ड गुड्स हो या अनयूज्ड हो बेटा। क्लियर, डन। रूल नंबर 9 बोलता है क्या, application of these rules to members of crew. Sir देख के आ रहा है मजा सर, हाँ जीप लब लब बेटा। Okay sir, application of these rules to members of crew. Crew member अगर आ रहा है तो पहली बात तो ये यहां बोल दिया क्या, जो हमने एडिशनल जितने भी हमने एग्जेम्पशन पढ़े ये क्रू मेंबर्स के लिए एप्लीकेबल नहीं है, नहीं तो ये क्रू मेंबर्स अपने पति के लिए पूरा ड्यूटी फ्री शॉप खोल देगी इंडिया में, हर ट्रिप पे 50,000 की गुड्स नहीं ले आएगी बेटा। पर हाँ, this benefit of exemption is allowed to this crew members if उनका जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है वो एक्सपायर हो रहा है, उसका लास्ट ट्रिप जो होता है उसमें ये बेनिफिट इनको मिल जाएंगे, अदरवाइज नहीं मिलेंगे। पर हाँ, however these crew members can bring the items like chocolates, cheese, lipstick, cosmetic और other petty, petty gift items for their personal और family use which should not exceed the value of rupees 1500। 1500 में एक लिपस्टिक नहीं आती बेटा, हाँ है ना, भाई तेरे को कैसे बता रहे, क्लियर, डन। तो सरकार ये क्रू मेंबर्स के लिए बेनिफिट दे रखा है। आइए सर, ये Baggage के प्रोविजन खत्म होते हैं। अब, अब पोस्टल गुड्स और कुरियर के थ्रू अगर आप गुड्स इंपोर्ट एक्सपोर्ट करें तो उसके प्रोविजन हम पढ़ लेते हैं बेटा। सबसे पहली बात तो ये कि आप कोई भी गुड्स इंपोर्ट कर रहे हो या एक्सपोर्ट कर रहे हो बाय पोस्ट, तो इंटरनेशनल कुरियर टर्मिनल और इंटरनेशनल पोस्ट ऑफिसेज गवर्नमेंट ने बना रखे हैं, नोटिफाई किए हुए हैं, आप वहां पे जाके गुड्स इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हो। अगर आपने इंपोर्ट किया तो क्या होता है बेटा, सबसे पहली बात तो ये, अगर कोई भी पार्सल आउट ऑफ इंडिया से इंडिया में आ रहा है तो उस बाय पोस्ट या कुरियर, तो ऐसे केस में कुरियर, अ, ऑथराइज कुरियर होती है बेटा इसके लिए, और पोस्ट ऑफिसर तो ही है। सर पार्सल के ऊपर जो पार्सल पैक होता है उसके ऊपर complete declaration regarding the goods होता है कि गुड्स क्या है, गुड्स की वैल्यू क्या है, गुड्स की आइडेंटिटी क्या है, किसने भेजा है, किसके लिए भेजा है बेटा, ठीक है। सर अब ध्यान देना, आउट ऑफ इंडिया से जब गुड्स आता है तो सर जब गुड्स यहाँ पे आता है तो वहां पे एंट्री इनवर्ड के प्रोविजंस अप्लाई नहीं होते हैं। जब भी गुड्स आते हैं डायरेक्टली अनलोड करके सर इसका ऑथराइज्ड पर्सन ऑफ कुरियर जो होता है या ऑथराइज्ड, अ, पोस्टल ऑफिसर जो होता है उसको गुड्स दे दिए जाते हैं। वो लोग क्या करते हैं, इन पार्सल्स के ऊपर जो डिक्लेरेशन दिया होता है इनके बेस पर एक लिस्ट तैयार करते हैं और लिस्ट सबमिट करते हैं to the proper officer of custom. कौन ऑफिसर, कौन सबमिट करेगा? पोस्टल अथॉरिटी या कुरियर का authorised person list of goods submit करेगा किसको? प्रॉपर ऑफिसर ऑफ कस्टम को। और वो लिस्ट जो सबमिट होती है वो लिस्ट को वेरीफाई करता है कस्टम ऑफिसर, देखता है क्या इन पे कस्टम लगना है कि नहीं लगना है। अगर कस्टम नहीं लगना है तो ऐसे केस में those goods are allowed to be cleared without, obviously without any further proceedings, और वो गुड्स डिलीवर कर दिए जाएंगे कंसाइनी के एड्रेस पे बेटा। पर अगर कोई गुड्स ऐसा है जिस पे कस्टम लगता है तो ऐसे केस में उस कंसाइनी को इंटीमेट किया जाएगा कि इन गुड्स पे कस्टम पे करो और फी ले जाओ साहब। क्लियर? अगर उसने कस्टम पे कर दिया तो फिर उस गुड्स को डिलीवर किया जाएगा, अदरवाइज नहीं। सेकंड थिंग सर ध्यान देना बच्चों, उस पार्सल पे, पोस्ट पे, पोस्टल पार्सल पे जो डिक्लेरेशन दिया जाता है ना गुड्स का, उसी को बिल ऑफ एंट्री मानते हैं। जो आपने लिस्ट सबमिट करी ना बेटा, क्लियर, अ, पो-, अ, पोस्टल अथॉरिटी ने जब लिस्ट सबमिट करी होती है, that date is relevant date for the purpose of rate of duty and tariff value. हाँ है ना भाई, ध्यान देना बच्चों, I repeat, in case of import of goods by post और कुरियर, तो सर जिस दिन लिस्ट उस पोस्टल अथॉरिटी ने सबमिट करी कस्टम ऑफिसर को, that date is the relevant date for rate of duty and tariff value, अगर कस्टम लगना है तो बेटा। पर हाँ, अगर वो वेसल या एयरक्राफ्ट जैसे गुड्स आ रहा है वो अगर पहले ही आ जाता है तो date of arrival of the vessel, aircraft या vehicle will be the relevant date for rate of duty and tariff value, sir, for determination of rate of duty and tariff value on the, uh, imported articles बेटा। और अगर आपने एक्सपोर्ट किया है बाय कुरियर या बाय पोस्ट, तो ऐसे केस में जिस दिन आपने पार्सल डिलीवर किया है, जिस दिन पार्सल, पार्सल आपने डिलीवर किया है टू दी पोस्टल अथॉरिटी या ऑथराइज कुरियर, क्या होता है बेटा, आप पार्सल पैक करेंगे, ऑथराइज कुरियर पे जाएंगे या पोस्टल ऑफिस जाएंगे, वहां पार्सल देंगे सर, उस दिन वो क्या करते हैं, आपको पार्सल देंगे, उस दिन आपको उसने एक्नॉलेजमेंट दिया होगा कि गुड्स रिसीव हो गया है, that date is relevant date for rate of duty in case अगर एक्सपोर्ट ऑफ that parcel पे कस्टम लगना है तो। क्लियर, डन। सरकार इसी के साथ भारत माता की जय, ये सेक्शन भी खत्म होता है। अब आइए स्टोर्स। सर स्टोर्स क्या होते हैं बेटा, these are consumables on the on board the vessel या एयरक्राफ्ट, वेसल एयरक्राफ्ट चलाने के लिए बेटा। Sir stores means the parts and accessories, fuel and other consumables on board the aircraft और vessel whether Required for immediate use और नॉट। सर अब ऐसे केस में क्या होता है, अब आपने कोई गुड्स इंपोर्ट करी है जो you are going to supply to the foreign going vessel या एयरक्राफ्ट एज अ स्टोर्स, तो ऐसे केस में सर उन पे कोई कस्टम लगने वाला नहीं है। ऐसे केस में इन गुड्स को अगर आपने वेयर हाउस में रखवाया है तो those goods are allowed to be stored in the warehouse without any assessment as well as without any bond, इसलिए इनको स्पेशल वेयर हाउस में रखा जाता है सो दैट इसका मिसयूज नहीं हो। क्लियर डन सरकार। फिर आता है क्या, अगर आपको एक वेसल से दूसरे वेसल में या एक एयरक्राफ्ट से दूसरे एयरक्राफ्ट में कोई स्टोर शिफ्ट करने हैं तो you can shift it in the Indian territory without with the permission of the proper officer. फिर स्टोर जो इंडिया में लाया हो, ऑब्वियसली इंडिया की टेरिटरी में जब वेसल एयरक्राफ्ट चलेगा उसमें भी तो वो फ्यूल वगैरह कंज्यूम होगा, तो it can be consumed in the Indian territory also without any duty बेटा। सेम प्रोविजंस आर एप्लीकेबल अगर आपने इंडियन नेवी शिप को ये गुड सप्लाई किए हैं। एंड सर अगर आपने फॉरेन गोइंग वेसल या एयरक्राफ्ट को कोई गुड सप्लाई किए एज ए स्टोर्स, तो सर उन पे कोई कस्टम पे करने की जरूरत नहीं। फर्दर अगर इंपोर्ट ऑफ गुड्स पे कस्टम पे किया तो उसका आपको 100% ड्रॉबैक मिलेगा। नॉर्मली 98% ड्रॉबैक मिलता है या 100% ड्रॉबैक मिलेगा। Same is the case applicable for Indian navy ship को अगर आपने सप्लाई किया इन गुड्स को एज ए स्टोर्स तो। और अगर कोई गुड्स आपने इंडिया में मैन्युफैक्चर किया है और आपने as a, as a stores foreign going vessel या एयरक्राफ्ट को आपने कोई गुड्स सप्लाई किया तो those goods can be exported without payment of any duty. अगर उन गुड्स पे ड्यूटी लगता भी है तो भी पे करने की जरूरत नहीं है। इसी के साथ भारत माता की जय। इसी के साथ ये चैप्टर भी खत्म होता है। अब शायद मजा आ रहा होगा, ध्यान देना बेटा, ये चैप्टर के जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन मैंने आपको दे रखे हैं क्वेश्चन बुक में जरूर करिएगा, क्योंकि those are very important question, exam में क्वेश्चन बनते हैं। ये चैप्टर्स बहुत ईजी चैप्टर्स है बेटा। इनफैक्ट कस्टम को लोग समझते हैं प्रोसीजर पार्ट है, पर मैंने जिस तरह से कॉन्सेप्ट आपको समझाया हुआ है लेक्चर्स के अंदर, क्लियर, वो कॉन्सेप्ट्स अगर आपने ढंग से पढ़ लिया लेक्चर को तो सर माहौल बनेगा आपके इन पे कस्टम्स बहुत इजीली समझ में आएगा। और इन रिवीजन लेक्चर से तो शायद सर पूरा टॉपिक आपके कोर्स में आपका आपके कंट्रोल में आ जाएगा। This, this are like cherry in the cake बेटा। क्लियर, आई होप मजा आ रहा है, आई होप माहौल बन रहा है, आई होप ये लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल हो रहे हैं एंड आपके रिवीजन में और आपकी पढ़ाई में और आपके करियर के लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे। ऑल द बेस्ट गाइस, मस्त होके पढ़े, खुश होके पढ़े। एंड सर अगर माहौल बना हो तो do like and comment and sir motivate करें हम जैसे टीचर्स को कि यस सर आप भी सर हमारे लिए कुछ कंट्रीब्यूट कर रहे हो। All the best guys, love you lot, मस्त होके पढ़े, पूरी एनर्जी से पढ़े बेटा, लव यू लॉट।